Hello everyone, once again welcome back to our YouTube channel nursing notes. और आज की क्लास के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं vitamins के बारे में। यह टॉपिक है nutrition से regarding GNM nursing and BSc nursing दोनों स्टूडेंट्स के लिए है। सबसे पहले इसका जनरल इंट्रोडक्शन देखेंगे थोड़ा सा। Vitamins are required by body in very small amount, यानी कि ह्यूमन बॉडी को बहुत ही स्मॉल अमाउंट में vitamins चाहिए, रिक्वायर्ड होती है। अब बात करेंगे vitamins के ग्रुप के बारे में। तो सबसे पहले based on solubility vitamins are divided into two groups, यानी कि सोल्यूबिलिटी के अकॉर्डिंग vitamins को दो भागों में डिवाइड किया है। तो सबसे पहले fat soluble vitamins and second है water soluble vitamins. Fat soluble vitamins कौन से होते हैं? तो ए डी ई के, ठीक है, ए डी ई और के vitamins क्या होते हैं? Fat soluble vitamins होते हैं। और इसको याद करने का एक ट्रिक है हिंदी में, अधिक, ठीक है, अधिक यानी A D E and K. Next अब बात करेंगे वाटर सोल्यूबल की। तो वाटर सोल्यूबल में कौन से vitamins आते हैं? तो vitamin b complex, यानी कि सभी प्रकार के जो vitamin b complex है वो, और vitamin c, ये दोनों आते हैं Water Soluble vitamins के अंदर। तो सबसे पहले हम देखेंगे fat soluble vitamins. Vitamins कौन सा होता है, इसका सेकेंड नाम क्या है और इसकी डेफिशिएंसी से क्या हो सकता है। तो फर्स्ट वन है vitamin a, जिसको कहते हैं रेटिनॉल, जिसकी वजह से हो सकता है deficiency night blindness. And second one होता है कंजक्टिवाइटल एक्जोसिस, ठीक है, ये इसकी डेफिशिएंसी हो सकती है vitamin a की वजह से। नेक्स्ट है vitamin d, जिसका सेकेंड नाम है कोलेकैल्सीफेरॉल। नेक्स्ट, इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है, बच्चों में रिकेट्स होता है और एडल्ट में क्या होता है, ओस्टोमलेशिया, ठीक है, vitamin d की कमी से ओस्टोमलेशिया एंड रिकेट्स होते हैं। Next vitamin E, vitamin E का सेकेंड नाम क्या है, टोकोफेरॉल, जिसकी वजह से hair loss, dry skin, muscles weakness आदि होते हैं। नेक्स्ट फैट सोल्यूबल में सबसे लास्ट vitamin है vitamin k, जिसका सेकेंड नाम है फिलोक्विनोन, जिसकी वजह से क्या हो सकता है, ब्लीडिंग। vitamin k की डेफिशिएंसी की वजह से ब्लीडिंग होने के चांसेस होते हैं, यानी कि अनस्टॉपेबल ब्लीडिंग होगी। नेक्स्ट अब बात करेंगे Water Soluble Vitamins की, जिसके अंदर फर्स्ट वन है vitamin b1, जिसका कहते हैं थायमिन, जिसकी डेफिशिएंसी से हो सकता है बेरी बेरी रोग। नेक्स्ट vitamin b2, जिसको कहते हैं रिबोफ्लेविन, जिसकी डेफिशिएंसी से हो सकता है एरिबोफ्लेविनोसिस।
Next vitamin D three, जिसको कहते हैं नियासिन, जिसकी डेफिशिएंसी से होता है प्लेग्रा, ठीक है। नेक्स्ट vitamin b फाइव, जिसका सेकेंड नाम है पेंटाटोनिक एसिड, और vitamin b फाइव की डेफिशिएंसी से हो सकता है इंसोमेनिया, यानी कि रात में नींद नहीं आती है। नेक्स्ट फिफ्थ वन है vitamin b सिक्स, जिसका नाम है, सेकेंड नाम है पायरिडोक्सामाइन, जिसकी डेफिशिएंसी से हो सकता है peripheral neuritis. Next six one vitamin B seven, जिसको कहते हैं बायोटिन, जिसकी डेफिशिएंसी से हो सकता है hair loss. Next one vitamin B nine, जिसका सेकेंड नाम है फोलिक एसिड, जिसकी डेफिशिएंसी से हो सकता है anaemia. Next neural tube defect etcetera, इसकी डेफिशिएंसी से हो सकते हैं। लास्ट वन हमारा vitamin है वाटर सोल्यूबल vitamin में vitamin b12 कोबालामाइन, जिसकी डेफिशिएंसी से हो सकता है मेगलोब्लास्टिक एनीमिया एंड इनफर्टिलिटी, ठीक है। ये इसके क्या है, डेफिशिएंसी हो सकती है बी ट्वेल्व की कमी से। तो हमने इसके अंदर vitamin के बारे में डिस्कस किया और इनके जो सेकेंड नाम है उसके बारे में डिस्कस किया और इसकी डेफिशिएंसी से क्या हो सकता है उसके बारे में हमने डिस्कस किया। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.